Hello guys, welcome to my YouTube channel exam road. Exam road में आप सभी का स्वागत है और आज हम बात करते हैं जीव विज्ञान क्लास ट्वेल्व के लघु उत्तरीय प्रश्न पर। जी हाँ, लघु उत्तरीय प्रश्न जो आपके 12 नंबर के आते हैं। जी हाँ, जो 12 नंबर के आते हैं, आज हम उन्हीं क्वेश्चनों पर बात करते हैं और उन्हीं से रिलेटेड हम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए लाए हैं जो आपके एग्जाम के थ्रू बेहद इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, यहाँ पर देखिए आप 12 नंबर पक्का, आपको हमारे क्वेश्चन 12 नंबर पक्का दिलाएंगे। आप हमारे क्वेश्चन को देखिए और पढ़िए। आइए हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, अनिषेक फलन पर टिप्पणी लिखिए। जी हाँ, ये हर वर्ष पूछा जाता है, अनिषेक फलन पर टिप्पणी हर वर्ष पूछा जाता है। आइए हम इसका आंसर देखते हैं क्या है। यह शब्द नौल ने दिया था। अंडाशय से बिना निषेचन के फल निर्माण की क्रिया को अनिषेक फलन कहते हैं तथा ऐसे फलों को अनिषेक फलनी फल कहते हैं। यह फल बीज रहित होते हैं। अंगूर, केले तथा अनानास में प्राकृतिक अनिषेक फलन होता है। अनिषेक फलन को हार्मोन्स जैसे देखिए आप लोग आ, ऑक्सीन व जिबरेलिन के छिड़काव से भी प्रेरित किया जाता है। अनार, नारियल या उन फलों में जिनमें खाने योग्य भाग बीज का है, अनिषेक फलनीय फल बनाना बेकार होता है। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। समयुग्मजी और विषम युग्मजी में विभेद कीजिए। अब देखते हैं समयुग्मजी क्या है। पहला पॉइंट देखिए, इनमें एक कारण के दो युग्म विकल्पी समान होते हैं। दूसरा का पॉइंट क्या कर रहा है, जनन के समय एक ही समान के युग्मक बनते हैं। और थर्ड पॉइंट देखिए क्या कह रहा है, इनकी संतान जनक के समजीनी व समलक्षणी होते हैं। विषम युग्मजी क्या होता है, आइए देखते हैं। फर्स्ट पॉइंट इसका, इसमें एक कारक के दोनों विकल्पी असमान होते हैं। सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है, अलग अलग प्रकार के युग्मक बनते हैं। थर्ड पॉइंट क्या कह रहा है, इनकी संतान में प्रभावी व अप्रभावी दोनों लक्षण होते हैं। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रथम संतति पीढ़ी व द्वितीय संतति पीढ़ी में विभेद कीजिए। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। आइए इसका आंसर देखते हैं। एफ वन पीढ़ी, फर्स्ट पीढ़ी, यह प्रथम संतति पीढ़ी कहलाती है। दूसरी तरफ एफ टू पीढ़ी देखिए, फर्स्ट पॉइंट इसमें यह द्वितीय संतति पीढ़ी कहलाती है। अब एफ वन पीढ़ी में देखिए सेकंड पॉइंट, जब जनक पीढ़ी में क्रॉस होता है तो इस प्रकार उत्पन्न संतति को प्रथम पीढ़ी या प्रथम संतति कहते हैं। अब आइए एफ टू पीढ़ी का सेकेंड पॉइंट देखते हैं। यह प्रथम संतति पीढ़ी का क्रॉस आपस में कराया जाता है, तब उत्पन्न संतति पीढ़ी को एफ टू पीढ़ी या द्वितीय संतति पीढ़ी कहते हैं। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्लाइनेफेल्टर्स सिंड्रोम किसे कहते हैं? यह कैसे बनते हैं? ऐसे मनुष्य जिनमें यह उपस्थित हैं के लक्षण लिखिए। ये वेरी important क्वेश्चन है और हर वर्ष पूछा जाता है। आइए इसका आंसर देखते हैं। क्लाइनेफेल्टर्स सिंड्रोम क्या होता है? यह सिंड्रोम लिंग गुणसूत्रों की ट्राइसोमी के कारण होता है। इनमें डबल एक्स वाई लिंग गुणसूत्र होते हैं, अतः इनमें forty seven into forty four plus X X Y गुणसूत्र होते हैं। इनमें पुरुषों व स्त्रियों के लक्षणों का मिश्रण पाया जाता है। वाई गुणसूत्र की उपस्थिति के कारण इनका शरीर लंबा व सामान्य पुरुषों जैसा होता है, लेकिन अतिरिक्त यक्स गुणसूत्र के कारण इनके वृषण तथा अन्य जननांग व जनन ग्रंथियां अल्प विकसित होती हैं। इसे हाइपोगोनेडिज्म कहते हैं। इनमें शुक्राणुओं का निर्माण नहीं होता है, अतः ये नरबध्य होते हैं। स्त्रियों के समान चेहरे पर और शरीर पर बाल कम होते हैं और स्त्रियों के समान स्तन भी विकसित हो जाते हैं। इसे गाइनोकोमेस्टिया कहते हैं। आई होप आप लोगों को हमारा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर गाइस कमेंट जरूर करें और, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करिए, ताकि ये जो हम पढ़ा रहे हैं इसका पीडीएफ वहां पर पहुंचता है और आप लोगों के लिए यह अवेलेबल किया जाता है। आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए और इसका पीडीएफ पाइए। और एग्जाम काफ़ी निकट आ चुका है आप लोगों का, जिससे अच्छी से अच्छी तैयारी हो सके। बस आज तक हमारे वीडियो को फुल वॉच करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।